अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। आज बनाएँगे एक बहुत ही सिंपल येट डिलीशियस रेसिपी, गोभी, आलू और मटर का सालन। ये विंटर्स में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बिल्कुल आसान है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे एक पैन और पैन में डालेंगे दो टेबलस्पून तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो हम इसमें डालेंगे गोभी। ये गोभी का फूल है जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में तोड़ के अच्छे से धो लिया है। गोभी को अच्छे से धोना ज़रूरी होता है क्योंकि इसमें कभी-कभी वॉर्म्स होते हैं और इसे हम फ्राई कर लेंगे। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इस पर लाइट स्पॉट्स नहीं आना चालू हो जाते हैं। अब गोभी पर लाइट ब्राउन स्पॉट्स आ रहे हैं तो हम इसे निकाल लेंगे। गोभी को फ्राई करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, चार से पाँच मिनट में। वेजिटेबल्स को फ्राई करने से इनके टेस्ट में इजाफ़ा होता है। और अभी इसी तेल में हम डालेंगे एक आलू है जिसे मैंने क्यूब्स में काट लिया है। आप चाहें तो दो आलू भी डाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो आलू और गोभी दोनों को एक साथ भी फ्राई कर सकते हैं वक्त बचाने के लिए। अब ये आलू पर भी लाइट ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं, इसका मतलब है आलू फ्राई हो चुका है, इसे भी हमें निकालना है। और अभी हमारी वेजिटेबल्स फ्राई हो गई हैं। इसी तेल में हम डालेंगे आधा टीस्पून ज़ीरा। ज़ीरे को लाइटली फ्राई करना है और इसमें डाल देंगे एक प्याज। प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है, ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं चाहिए हमको। और प्याज को फ्राई करेंगे तो इसे गोल्डन ब्राउन हमें करना है। प्याज फ्राई हो गई है, हम इसमें डालेंगे एक कप टमाटर की प्योरी। तो ये तीन टमाटर है जिनको मैंने ग्राइंडर में अच्छे से पीस लिया है। और इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें नमक। नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट आप डाल सकते हैं। और क्वार्टर टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून या आधा teaspoon red chilli powder according to your taste, एक टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, और अब इसमें डालेंगे ginger garlic paste one teaspoon और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी हमें टमाटर और मसालों को अच्छे से पकाना है जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। जैसे जैसे ये पकेगा, आप देखेंगे साइड से ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर इसे पका सकते हैं। चार से पाँच मिनट लग जाएँगे इसमें। अभी ये तेल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। इसमें हम डाल देंगे आधा कप दही। ये तकरीबन सौ ग्राम दही है। और दही डालने के बाद हाई फ्लेम पर दो मिनट इसे पकाएँगे इस तरह से स्टर करते हुए ताकि ये दही फटे ना। और स्लोली यहाँ पर ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। इस मोमेंट पे हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे वेजिटेबल्स। एक कप मटर, कॉलीफ्लावर, गोभी का फूल जिसे हमने फ्राई कर लिया था, और ये है पटेटो। वेजिटेबल्स की क्वांटिटी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी इस, इन वेजिटेबल्स को हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये पूरी तरह से कोट हो जाना चाहिए। और साथ ही इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च और कोतमीर, बारीक कटी हुई कोतमीर हमें डालना है। तकरीबन मुट्ठी भर आप डाल सकते हैं और इसे भी मिक्स कर देंगे। और अभी हम इसमें ऐड कर देंगे आधा गिलास पानी वेजिटेबल्स को गलाने के लिए और ये लाइटली मिक्स कर देंगे और पैन को कवर कर देंगे। हम इसे पकने के लिए रख देंगे 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। उसके बाद हमें चेक करना है कि आलू गला है या नहीं। आलू गलने में टाइम लग सकता है और अगर आपको लगता है कि आलू नहीं गला तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड करके पका सकते हैं। ये करी बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं होना चाहिए। तो ये अभी रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी पे आ चुका है और ये हमारी आलू गोभी की सब्ज़ी एकदम रेडी है। आप चाहें तो इसे रोटी या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर दाल के साथ भी खा सकते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ मेरे वीडियोस को शेयर करना ना भूलिए। Thanks for watching.